हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का Foods by Usha में। आज मैं शेयर करूंगी आप सभी के साथ बहुत ही स्पाइसी, टेस्टी और इजी momos chutney recipe जो आपको बहुत पसंद आएगी। इस चटनी का टेस्ट बिल्कुल मार्केट में मिलने वाली चटनी के जैसा ही है। आप इसे एक बार घर पर बनाएंगे तो आप चाहेंगे कि इसे बार-बार घर पर बनाया जाए। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए हमें चाहिए होगा दो से तीन मीडियम साइज़ के पके हुए टमाटर, एक मीडियम साइज़ में कटा हुआ प्याज, दस से पंद्रह सूखी लाल मिर्च, चार छिली हुई लहसुन की कलियां, एक इंच अदरक का टुकड़ा, नमक, ऑयल और ग्रेट किया हुआ एक चम्मच अदरक, लहसुन और फूड कलर। अब एक बर्तन ले लेंगे और इस बर्तन में हमें एक गिलास पानी डाल देना है। पानी जब हमारा गर्म हो जाएगा तब हम इसमें टमाटर और सूखी लाल मिर्च को डाल देंगे। गैस की फ्लेम को यहाँ पर हमें मीडियम रखना है और इसे पंद्रह से बीस मिनट हमें अच्छे से पका लेना है। हम इसे ढककर पकाएंगे। तो एक बार हम इसे चेक कर लेते हैं। पानी में अच्छा सा उबाल आ चुका है। मिर्च और जो टमाटर है वो बिल्कुल अच्छे से सॉफ्ट हो चुके हैं। यहाँ पर अब हम गैस को ऑफ कर देंगे और इसे ढक कर पाँच से सात मिनट के लिए छोड़ देंगे। तो मिर्च और जो टमाटर है बिल्कुल अच्छे से ठंडा हो चुका है। टमाटर के छिलके को हमने निकाल लिया है। मिर्च भी अच्छे से सॉफ्ट है। अब एक चाकू से हम इसे इस तरह से बीच से काट लेंगे। अगर आपको ज़्यादा तीखा खाना पसंद नहीं है तो आप चटनी बनाते समय मिर्च के बीज को निकाल दीजिएगा, ताकि जो चटनी है वो बहुत स्पाइसी नहीं बनेगी। तो आप देख सकते हैं टमाटर मिर्च जो है बिल्कुल अच्छे से यहाँ पे ठंडा हो चुका है, सॉफ्ट हो चुका है। अब हम आगे के प्रोसेस में चलते हैं। अब एक कढ़ाई लेंगे और इसमें हमें दो टीस्पून ऑयल डाल देना है। ऑयल जब अच्छे से गर्म हो जाएगा तब हम इसमें लहसुन और अदरक डाल देंगे और इसे हम एक बार चला लेंगे। और जो हमने मीडियम साइज़ में प्याज काटा था एक, वो भी हम इसमें डाल देंगे। इन सभी चीज़ों को हमें डार्क ब्राउन नहीं करना है, बस सॉफ्ट होने तक हमें इसे अच्छे से पका लेना है। तो प्याज, लहसुन, अदरक जो है वो बिल्कुल अच्छे से सॉफ्ट हो चुका है। अब जो मिर्च और टमाटर का हमने उबाल के रखा है उसे इसमें हम डाल लेंगे और इसे तब तक हमें तीन से चार मिनट पकाना है ताकि जब तक ये सारी चीज़ें बिल्कुल अच्छे से सॉफ्ट ना हो जाएं। तो आप देख सकते हैं सभी चीज़ें बिल्कुल अच्छे से सॉफ्ट हो चुकी हैं। अब यहाँ पर हम गैस को ऑफ कर देंगे और इसे ठंडा होने के बाद मिक्सिंग जार में रख कर अच्छे से ग्राइंड कर लेंगे।
तो हमने यहाँ पर मिर्च और टमाटर का पेस्ट तैयार कर लिया है। आप देख सकते हैं हमने इसका बिल्कुल फाइन पेस्ट बना लिया है। तो चलिए अब हम आगे के प्रोसेस में चलते हैं। अब एक कढ़ाई लेंगे और इसमें हम दो टीस्पून ऑयल डाल देंगे। ऑयल जब हमारा अच्छे से गर्म हो जाएगा तब हम इसमें ग्रेट किया हुआ एक चम्मच अदरक और लहसुन डाल देंगे और इसे एक बार हम अच्छे से चला लेंगे। हमें बिल्कुल इसे लाइट पकाना है। तो अदरक और जो लहसुन है बिल्कुल अच्छे से भून चुका है। अब हम इसमें टमाटर और मिर्च का पेस्ट डाल देंगे और इस जार में हम थोड़ा सा पानी डालकर, एक कप के करीब पानी डालकर वो भी हम इसमें डाल देंगे और इसे एक बार हम अच्छे से चला लेंगे। यहाँ पर हमें गैस की फ्लेम को मीडियम रखना है। तो आप देख सकते हैं चटनी में अच्छा सा उबाल आ चुका है। अब यहाँ पर हम इसमें एक चम्मच चाट मसाला डाल देंगे। इससे जो चटनी है हमारी बहुत ही ज़्यादा चटपटी बनेगी और इसका टेस्ट भी बहुत अच्छा आता है। तो एक बार इसे हम अच्छे से चला लेंगे। यहाँ पर हमने एक चुटकी ऑरेंज फूड कलर डाला है। कलर डालने से जो हमारी चटनी का रंग है वो बहुत ही ज़्यादा अच्छा आता है। तो इसे हम बिल्कुल अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब यहाँ पर हमने नमक डाल देना है, नमक स्वाद अनुसार। हमने नमक सबसे लास्ट में डाला है ताकि जो हमारी चटनी का टेस्ट है वो बहुत अच्छा आएगा। और एक चम्मच कॉर्नफ्लोर लिया है, उसे हमने पानी में घोल लिया है और इसे भी हमने इसमें डाल दिया है। कॉर्नफ्लोर डालते समय हमें गैस की फ्लेम को बिल्कुल लो कर देना है और इसे लगातार चलाते रहना है। कॉर्नफ्लोर डालने से जो चटनी है वो हमारी थिक हो जाती है। तो आप देख सकते हैं चटनी अब हमारी पहले से थिक हो चुकी है। अब हम गैस को ऑफ कर देंगे और इसे ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। तो तैयार है हमारी बहुत ही टेस्टी spicy momos chutney recipe जो आपको बहुत पसंद आएगी। आप इसे किसी एयर कंटेनर में रख कर वन वीक के लिए रख सकते हैं और किसी भी स्टार्टर के साथ आप इसे ले सकते हैं। इसका टेक्सचर आप देख रहे हैं बिल्कुल मार्केट जैसा ही है और ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बना है। तो फ्रेंड्स, अगर आज की ये रेसिपी आपको अच्छी लगी है तो इसे घर पर ज़रूर ट्राई करें और अपनी फैमिली और फ्रेंड्स के साथ शेयर करें। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और मेरे वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। Thank you.